हेलो दोस्तों, आज हमारे लिए बहुत ज़्यादा शोक का समय है क्योंकि हमारे पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का निधन हो गया। आइए दोस्तों, हम अपने पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के बारे में कुछ तथ्यों को जान लेते हैं। भारत के तेरहवें राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का चौरासी साल की उम्र में निधन हो गया। प्रणब मुखर्जी का जन्म पश्चिम बंगाल के वीरभूम जिले में 11 दिसंबर 1935 को हुआ था। उनकी शादी 22 साल की उम्र में 13 जुलाई उन्नीस को सुभा, शुभ्रा मुखर्जी के साथ हुआ था। प्रणब मुखर्जी उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ चौरासी तक केंद्र सरकार के कई कैबिनेट पदों के लिए चुने जाते रहे। उन्नीस सौ पचासी के बाद कांग्रेस के पश्चिम बंगाल राज्य के कई इकाई के अध्यक्ष भी रहे। उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने आईएमएफ और विश्व बैंक से जुड़े ग्रुप 24 के बैठक की अध्यक्षता की। उन्नीस सौ पंचानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक पहली बार विदेश मंत्री के रूप में काम किया। 6 जुलाई 2009 को उन्होंने सरकार का वार्षिक बजट पेश किया था। उन्नीस सौ छियानवे से 2012 तक उन्होंने द कोलिएशन ईयर्स एक किताब लिखी। 26 जनवरी 2019 को उन्हें भारत रत्न सम्मान दिया गया। 2012 में भारत के तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में चुने गए। 2017 में राष्ट्रपति का कार्यकाल समाप्त हो गया। 31 अगस्त 2020 को पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का नई दिल्ली में निधन हो गया। इसलिए हमारे लिए, पूरे भारत के लिए आज शोक का समय है।